तो देख सकते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन है, आठ का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, ठीक है। सबसे पहले हम लोग फार्मूला जान लेते हैं कि a square minus b square का फार्मूला क्या होता है। तो उसका फार्मूला होता है a plus b into a minus b, ठीक है। इसी फार्मूला को आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, ए माइनस बी को पहले और a plus b को बाद में, ठीक है। आपको इस फार्मूला की सहायता से इस क्वेश्चन को बनाना है, ठीक है। यानी शुरू में देखिए यहाँ पर आठ है, आठ जो है वह करेगा ए का काम और यहाँ पर तीन है, यह करेगा बी का काम, ठीक है। तो आपको सबसे पहले लिखना है ए, यानी ए के स्थान पर कितना लिखाएगा, वह लिखाएगा आठ, तो आपको लिख देना है आठ, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर प्लस का चिन्ह है तो आपको प्लस का चिन्ह को लगा लेना है। इसके बाद बी के स्थान पर लिखना है तीन, ठीक है। फिर इसके बाद आपको इस ब्रैकेट को ऑन करना है और ए के स्थान पर लिखना है आठ और यहाँ पर माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह को लगा करके इसके बाद आपको बी लिख देना है। बी के स्थान पर कितना है, वह है तीन, लिख करके इस ब्रैकेट को बंद कर देना है, ठीक है। अब आपको इसको सॉल्व करना है, यानी आठ और तीन यह हो जाएगा ग्यारह। इसके बाद आठ में से तीन घटाने पर हो जाएगा, यह हो जाएगा पाँच, ठीक है। ग्यारह को लिख देंगे, जब यह ब्रैकेट का चिन्ह हटेगा तो चिन्ह गुना का आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर पाँच है तो आपको पाँच लिख देना है। अब आपको ग्यारह से पाँच में गुना करना है, यह हो जाएगा पचपन, यानी आठ का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर। अगर इस क्वेश्चन को a square minus b square पर बनाए तो उसका आंसर कितना आएगा, उसका आंसर पचपन आ जाएगा, ठीक है। आप इस फार्मूला पर भी बना सकते हैं। इस फार्मूला में आपको क्या करना है, ए के स्थान पर जैसे आप लोग आठ रख रहे थे उसी तरह से रख देना है, लेकिन इसमें माइनस आपको पहला बार लिखना है, ठीक है। और फिर बी के स्थान पर कितना था, तीन था, तो आपको तीन लिख देना है। और इसके बाद फिर लिखना है ए, और इस बार बाद में प्लस को करना है और बी के स्थान पर तीन, ठीक है। और आपको फिर सॉल्व कर देना है, यानी यह आ जाएगा पाँच और यह आ जाएगा ग्यारह। अब आपको सिंपली यह दोनों संख्या का गुना कर देना है, ठीक है। तो आप किसी भी फार्मूला से बनाइएगा तो आपका आंसर सेम आएगा, ठीक है। अगर आप शॉर्टकट तरीका से बनाना चाहते हैं तो आपको देखिए क्या करना है। आठ का स्क्वायर कितना होता है, आठ का स्क्वायर होता है आठ गुना आठ यानी चौंसठ, ठीक है। और तीन का स्क्वायर कितना होता है, तीन का स्क्वायर होता है नौ, ठीक है। यानी चौंसठ में से आपको नौ को घटा देना है तो यह हो जाएगा पचपन, ठीक है। तो आप इस तरह से शॉर्टकट बना सकते हैं और इस तरह से फार्मूला से बना सकते हैं।